बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और नोटिफेकिशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें नमश्कार मैं हूँ आपके साथ विवेक डौगरा आए नज़र डालते हैं आज की कुछ ताजा सुर्कियों पर सूरज के तीखे तेवर और लू ने उत्तर भारत के जादातर राज्यों को अपनी चपेट में ले लिया है आलम ये है कि दिल्ली, उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश, राजस्थान, पंजाब और हर्याना ही नहीं बलकि पहड़ी राज्यों जैसे उत्राखन, जम्मु कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में भी अधिक्तम तापमान 40 डिग्री के पार पहुँच गया भीशन गर्मी को लेकर दिल्ली, बंगाल और उत्राखन ने अलर्ड चारी किया है मौसम विभाग का साफ कहना है कि पच्छुआ हवाओं की मजबूत इस्तिती और राजिस्थान से आ रही गर्म हवा के कारण लू अपना कहर बरबा रही है गर्मी का आलम ये है कि सूरज उगने के कुछ घंटे बाद ही तपन बढ़ने लगती है इसी के साथ ही चलने वाले लू के थपेड़े लोगों का दिन में घर से निकलना मुश्किल कर देते हैं मौसम विभाग का कहना है कि दिल्ली में अगले पांच दिन लू से राहत के कोई आसान नहीं है इसी को देखते हुए 28 अपरेल से 2 मई तक के लिए यलो अलर्ट जारी कर दिया गया वही बिहार की राजधानी पटना समेट प्रदेश के दक्षणे हिस्सों में चिल चिलाती धूप और लू ने कहर पर पाया 44.60 डिग्री सेल्शियोस के साथ बकसर प्रदेश में सबसे गर्म शहर रहा बिहार में भी तीन दिनों तक राहत के आसान नहीं है वही बात करे पहाडी राज़्य हिमाचर प्रदेश की तो वहाँ पर अधिक्तम तापमान में 2-3 डिग्री सेल्शियोस की वृत्थी दर्श की गई उना में अधिक्तम तापमान 41.60 डिग्री सेल्शियोस रहा मौसम विभाग के अनुसार गुरुवार को लाहुल स्पिती समेत अधिक्तर उचाई वाले स्थानों में हलकी बारिश हो सकती है वही बात करे उत्राखन की तो उत्राखन में मौसम शुष्ख बना हुआ है और तापमान में लगातारो जाल जारी है मैदानी शेतरों में अधिक्तर तापमान 40 डिग्री सेल्शियोस के करीब पहुँच गया मौसम विभाग की माने तो अगली तीन दिन प्रदेश में भीशन गर्मी और लू चलने को लेकर रेड अलर्ट जारी कर दिया गया